नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं मधुबाला आपके साथ और आप देख रहे हैं ek news 24। बता दें आपको, आधी रात को पूर्णिया के सांसद, यानी कि मैं बात कर रही हूं pappu yadav, जिनकी जान बसती है पूर्णिया के लोगों में, लेकिन आधी रात को pappu yadav को एक फोन की घंटी बजती है, टिन टिन की घंटी जैसे ही pappu yadav को बजती है, pappu yadav आनन फानन में पूर्णिया के बीच सड़क पर काफी लाठी डंडों के साथ वहां पे काफी भीड़ देखी जा रही है और pappu yadav उसी भीड़ में मौजूद हो जाते, शामिल हो जाते। क्या कुछ मामले निकल करके सामने आ रहे हैं pappu yadav के पूर्णिया सीट से, आज आपके बीच साझा करने जा रही हूं। लेकिन हाजीपुर के भी वहीं पर बात कर ले तो chirag paswan के यहां भी यही सेम हाल हो जाता है, यानी कि हाजीपुर में भी यही घटना हो रही है कि आखिर आधी रात को chirag paswan बीच सड़क पर क्यों आ जाते हैं, क्या मामले निकल करके सामने आ रहे हैं। आज हमारे साथ दो सहयोगी हैं बातचीत करने के लिए, विकास और प्रिया। तो चलिए एक एक करके जानकारी लेते हैं। विकास, आधी रात को पूर्णिया के बीच सड़क पर जाना pappu yadav का, वहीं बात कर ले हाजीपुर में chirag paswan का, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आधी रात को जैसा आपने कहा कि pappu yadav का फ़ोन का घंटी बजता है और उसके बाद pappu yadav जब सड़क पर उतरते हैं तो देखते हैं कि pappu yadav को चारों ओर से कम से कम हजारों की तादाद में लाठी लाठी डंडे से लोग घेरे हुए रहते हैं।
हम्म, सैकड़ों लोग, बिल्कुल। हम्म,
मामला खराब होता हुआ देख pappu yadav तेवर में आ जाते हैं, कड़े एक्शन के तुरंत आदेश जारी कर देते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन कल ये सिर्फ पूर्णिया का ही मामला नहीं था, कल हाजीपुर में भी यही सब देखने को मिला।
हाजीपुर। हम्म,
और हाजीपुर के साथ साथ अगर हम बात करें तो बिहार की राजधानी पटना का भी यही हालात था।
हम्म, बिल्कुल।
लेकिन सबसे ज़्यादा अगर हालात खराब हुआ तो पूर्णिया और हाजीपुर।
हाजीपुर,
हाजीपुर में जिस तरीके से कल रात को पथराव हुआ, सड़कों पर दोनों तरफ से लोग एक दूसरे पर जमकर पत्थर फेंके, यानी कि chirag paswan का संसदीय क्षेत्र जहां पे लगातार घटनाएं घटते जा रही है, वहां पर देर रात एक और बड़ी घटना घटती है तो वहीं पर pappu yadav भी पूर्णिया में घेरे जाते हैं।
बिल्कुल। हम्म, जाते हैं,
लेकिन pappu yadav जो है वो सख्त मिजाज कड़े एक्शन के लिए माने जाते हैं। आपको एक तस्वीर याद होगा जब pappu yadav निर्दलीय चुनावी मैदान में थे और पूर्णिया पुलिस जो है पटना पुलिस के साथ मिलकर कार्रवाई कर रही थी और उनकी गाड़ी को सीज करने के लिए पहुंची हुई थी, तब pappu yadav अपना क्या तेवर दिखाए थे, वही तेवर आधी रात को पूर्णिया में देखने को मिला और खूब बहस हुआ है आ, pappu yadav और जो लोग वहां पर हंगामा कर रहे थे।
बिल्कुल। हम्म, देखने को मिला है। हम्म, हम्म,
हम आपको पहले वो एक वीडियो दिखाते हैं जिसमें pappu yadav का काफी बहस हो रहा है लोगों से, और उसके बाद में हम chirag के संसदीय क्षेत्र की भी बात करेंगे।
काफी एक्टिव हैं। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल विकास।
इसमें स्टे लगा हुआ है तो ये नगर निगम की तरफ से वाटर पाइप बनाने का ऑर्डर क्या था? वाटर पाइप बनाने का ऑर्डर क्या था? जब लगा था ये जवाब दीजिए आप। वाटर पार्क है सर, वाटर पार्क सर, पेपर में है, पेपर लेता सर को मालूम होगा सर। ये क्यों हो गया?
अरे तू चुप रहो भैया, कुछ नहीं होगा राजू,
नहीं होगा राजू, ना तो वाटर पार्क बनेगा ना तो कुछ बनेगा, बिहार सरकार की जमीन लेगा तब ना।
कुछ नहीं बनेगा राजू।
अभी अभी तो ये जो
यार दरगाह की जमीन पर कोई कैसे बना देगा?
सर वो क्यों दीजिए पेपर में?
और दीजिए पेपर, और दीजिए पेपर।
नहीं, लगा नहीं, सवाल हम लोग का है, नगर निगम क्यों
भैया फिर वही बात राजू, वही बात करते हैं आप।
नहीं बन सकता किसी को मतलब तो नहीं है।
तब हम कह रहे हैं कि कुछ नहीं बनेगा बात।
सर अभी आपको बोला था
सर मैंने कहा कुछ नहीं बनेगा।
जब तक जमीन ट्रांसफर नहीं होगा कोई नहीं बन सकता।
उसके बाद करते हैं।
प्रिया आपके पास आते हैं। रातों रात pappu yadav का घर से बाहर निकलना और पूर्णिया की सड़कों पर जाना, वहीं chirag paswan के जहां पे chirag paswan का घर है वहां भी सेम यही हाल होता है, क्या कहना चाहेंगी?
जी। देखिए, पूर्णिया से जीत हासिल करने के बाद pappu yadav आए दिन ऐसी चीजों में घिरे मिलते हैं।
हम्म।
हालांकि जिस तरह से pappu yadav टाइट एक्शन लेते हैं, देर रात कुछ समय पहले एक खबर सामने आ रही थी कि pappu yadav देर रात अस्पतालों में जाकर के जायजा ले रहे हैं और लोगों से बातचीत कर रहे हैं सुविधाओं को लेकर के, वहां के जितने भी स्टाफ थे उनको डांट फटकार लगा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
इसे लेकर कई वीडियो भी जारी हुआ था।
हम्म।
वहीं देख लीजिए कि विपक्षी आए दिन pappu yadav पे कटाक्ष करते हुए नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल।
वहीं pappu yadav न सिर्फ कल घिरे नजर आए, आपको बता दें कि जिस तरह से मुकेश सहनी के पिताजी का निर्मम हत्या हुआ, इस पर भी पप्पू या pappu yadav खुलकर भागी बने और जिस तरह से वो प्रशासन को, नीतीश सरकार को फटकार लगाए, ये किसी से छिपा नहीं है।
सारे मामलों में वो शामिल रहे हैं, बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अगर बात की जाए कल रात की, तो वीडियो आपके सामने है, आप देख सकते हैं कि सिर्फ लाठी डंडे नहीं बल्कि तलवारों से भी घिरे रहते हैं pappu yadav.
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जिस तरह से कल मुहर्रम का त्योहार था, पूरे देश भर में मुहर्रम का ताजिया उठाया गया, जश्न मनाया गया, लेकिन आपको बता दें इसी बीच pappu yadav का घिरना कहीं ना कहीं बहुत बड़ा सवाल खड़ा करता है।
बिल्कुल। सवाल खड़ा हो जाता है। बिल्कुल प्रिया, जिस तरीके से विकास बात कर ले पूर्णिया की, वहीं बात कर ले हाजीपुर की, वहीं बात कर ले पटना की, सारे के सारे जगहों पर, तीनों जगहों पर ये सेम चीज देखने को मिलता है।
जी।
लेकिन अगर सबसे ज्यादा कहीं देखने को मिलता है तो वो है pappu yadav का अपना घर, यानी कि पूर्णिया।
देखिए, pappu yadav पूर्णिया में pappu yadav को सभी वर्ग के लोग प्यार करते हैं।
हम्म।
उसमें आ, मुस्लिम समाज भी pappu yadav को वोट दिए, तब pappu yadav सांसद बने, निर्दलीय सांसद बने और वहां पे एनडीए के भी हार हुई, महागठबंधन की भी हार हुई, दोनों की हार हुई।
बिल्कुल, सांसद बने हैं, दोनों की हार हुई है, बिल्कुल।
लेकिन जिस तरीके से आ, pappu yadav को घेरा गया, pappu yadav के खिलाफ जो लोग नारे लगाने लग गए, pappu yadav से बहस करने लग गए, ये चिंता का विषय था।
हम्म। बिल्कुल।
आखिरकार उतने रात को दो बजे डेढ़ बजे रात को वो जो लोग थे एक वर्ग के थे, वो वर्ग के लोग लाठी डंडे से आखिरकार सड़क पर करना क्या चाहते थे।
हम्म। करना क्या चाहते थे, बिल्कुल।
pappu yadav को जैसे ही फोन आता है, pappu yadav समझ जाते हैं कि पूर्णिया का माहौल को खराब करने की कोशिश की जा रही है।
बिल्कुल।
एक समुदाय के लोग लाठी डंडों से अगर इतने बड़े तादाद में सड़कों पर निकले हैं, यानी कि वो सीधा सीधा दूसरे समुदाय के घरों पर हमला करेंगे, दुकानों पर हमला करेंगे, तोड़ फोड़ करेंगे।
बिल्कुल। हम्म।
और यही कारण है कि pappu yadav आओ न देखते हैं ताओ, सीधा बीच सड़क पर अकेले निकल जाते हैं, जो उस समय उनका सुरक्षाकर्मी होता है उन्हीं के साथ में।
ताव भी सड़क पे निकल जाते हैं। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जिस तरीके से pappu yadav के साथ वहां पर बदतमीजी हुई, जिस तरीके से pappu yadav से बहस हुआ, ये चिंता का विषय है कि आप जिसे चुनकर भेज रहे हैं संसद में, वो नेता अगर आपको आके कह रहा है कि ये चीज आप गलत कर रहे हैं, ऐसे मत कीजिए, तो आप एक वर्ग के हैं तो क्या इसका मतलब कि आप अपने सांसद का बात नहीं सुनेंगे?
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। वैल्यू नहीं करिएगा, बिल्कुल।
आप करना क्या चाहते थे वहां पर इतने बजे रात को भाई? वही हालात chirag paswan के संसदीय क्षेत्र का है। आप देख सकते हैं वहां पर भी तस्वीरों के माध्यम से हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से एक तरफ से जो मुस्लिम समाज है वो ईंटा पत्थर किन पर बरसा रही है भाई इतने रात को।
बिल्कुल, बिल्कुल।
अरे सब कुछ बिद्दुपुर में हो रहा है, ये सब कुछ हाजीपुर के संसदीय क्षेत्र में हो रहा है, chirag का संसदीय क्षेत्र में हो रहा है।
हम्म। क्षेत्र में हो रहा है।
वहीं पर कुछ दिन पहले एक बड़ा घटना और देखने को मिला है, लेकिन यशपाल मीणा जो है, वैशाली प्रशासन जो है वो इतनी सुस्त है कि ना उस घटना का अब तक ठीक से जांच कर पाई है और न ही कल देर रात जो घटना घटा उसे रोक पाई।
हम्म। उस पे बिल्कुल।
हालांकि मुहर्रम का जुलूस निकलने से पहले यशपाल मीणा खूब एक्टिव थे, ड्रोन के जरिए पूरा हाजीपुर में ड्रोन उड़ाया जा रहा था और फ्लैग मार्च निकाला जा रहा था कि हम चप्पे चप्पे पर नजर रखे हुए हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन नजर रखे हुए थे भाई, आप दिन को सड़कों पर निकल जा रहे हैं, शाम को आप सड़क पर निकल जा रहे हैं और रात जैसे ही हो रही है, जैसे उनका जुलूस निकल रहा है आपकी पुलिस गायब। तो आखिरकार लोग करेंगे तो क्या करेंगे, यही करेंगे ना।
हम्म, बिल्कुल। करेंगे एकदम।
आपकी प्रशासन संभाल नहीं पाई, यही कारण है ना कि वहां सड़कों पर आप जहां तक आपको तस्वीर में दिख रहा होगा आपको पत्थर ही पत्थर, ईंट ही ईंट सड़कों पर नजर आ रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
और ये हालात सिर्फ हाजीपुर पूर्णिया का ही नहीं रहा, ये हालात राजधानी पटना
सारे जगहों का।
पटना में भी। जी।
का भी यही हालात रहा।
बिल्कुल।
नीतीश कुमार के नाक के नीचे सब कुछ होता रहा, नीतीश कुमार बैठे रहे, उनकी पुलिस प्रशासन बैठी रही, पूरी की पूरी एनडीए बैठी रह गई।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
हालांकि एक घर से पटना की मैं बात कर रही हूँ, एक घर से कई बरामद चीजें ऐसी हुई है कि इससे कहीं ना कहीं बिहार में विवाद का एक जरिया खड़ा हो जा सकता है।
बिल्कुल।
हालांकि जिस तरह से मुहर्रम का त्यौहार आता है, ऐसे आए दिन विवाद होते रहते हैं, लेकिन ये देख लीजिए कि मुहर्रम के इतने बड़े त्यौहार में भी प्रशासन चुप्पी साधे बैठी है। आए दिन वो फ्लैग फ्लैग मार्च निकाल रही है, जायजा कर रही है कि हम सारा सख्त कार्रवाई करेंगे, पूरे अच्छे से जुलूस का जो जश्न होगा मनाया जाएगा, पूरे भाईचारा को दिखाया जाएगा।
शांतिपूर्वक, शांतिपूर्वक होगा।
लेकिन देख लीजिए कि यहाँ पे आए दिन जिस तरह से पूर्णिया में भी सांसद घिरे पड़ते हैं, लेकिन यहाँ देखिए पूर्णिया के सांसद pappu yadav का विचार और किस तरह से वो लोगों को वहाँ पे समझाते हैं और जिस तरह से वो कहते हैं कि आप लोग मेरे पूर्णिया के क्षेत्र को गंदा मत कीजिए।
बिल्कुल। बिल्कुल समझाते हैं।
हालांकि जिस तरह से आप विवाद खड़े करेंगे तो ये सिर्फ पूर्णिया में ही नहीं रहेगा, ये जो विचार होता है पूरा घेर लेगा।
बिल्कुल।
और हालांकि जो आए दिन इस तरह से पथराव आप लोग करेंगे, किसी जाति पे प्रकट करेंगे, मारामारी करेंगे, कहीं ना कहीं इससे देश प्रभाव होगा।
बिल्कुल। हम्म।
तो शांतिपूर्वक आप मनाइए, मैं अगले दिन जा करके पंचायत में बात करूंगा, आपकी बातों को रखूंगा, आप मेरे पे भरोसा लीजिए, मेरे पर सारा कुछ छोड़ दीजिए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
हालांकि वहां की जनता ने इस बात को समझा भी। रहा बात हाजीपुर का, तो chirag paswan का वो संसदीय क्षेत्र है, chirag paswan को जायजा लेना चाहिए था और प्रशासन को सख्त कार्रवाई करनी चाहिए।
बिल्कुल।
हालांकि ये नहीं कि एक दिन पहले आप कर दिए और जिस दिन त्योहार है उस दिन गायब हो गए।
गायब हो गए, बिल्कुल बिल्कुल।
जी
मैं बता दूं मधुबाला कि जिस तरीके से कल पूर्णिया में हंगामा हो रहा था, उस हंगामे को रोकने के लिए pappu yadav उतरते हैं।
हम्म।
बहुत अच्छा कदम था pappu yadav का।
बिल्कुल।
<clears throat> अगर pappu yadav देर रात सड़कों पर नहीं उतरते तो ये सिर्फ पूर्णिया का मामला बनकर नहीं रह जाता, ये पूरा कोसी सीमांचल जो एरिया है, ये पूरा कोसी सीमांचल कटिहार, जहां पर मुसलमानों का दबदबा देखने को मिलता है, मुसलमान वहां पर निर्णायक अहम भूमिका में है, ये पूरा उनमें फैल जाता और एक संसदीय क्षेत्र से ये कई संसदीय क्षेत्र में ये बात जाती और कई संसदीय क्षेत्र की यही तस्वीर निकलकर सामने आती।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। सामने आती, बिल्कुल।
लेकिन pappu yadav समय रहते हुए सड़कों पर उतर जाते हैं, कमान खुद अपने हाथों में ले लेते हैं क्योंकि वहां के सांसद हैं।
हम्म।
बहुत अच्छा कदम, सूझबूझ से अगर कोई काम किया आधी रात को तो वो pappu yadav है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन वहीं पर हाजीपुर की अगर हम जिक्र करें तो हाजीपुर में दंगा होता रहा, ईंटें पत्थर चलते रहे और प्रशासन जो है वो बोल रही है कि हम कार्रवाई कर रहे हैं।
चलते रहे, बिल्कुल। कर रहे हैं, बिल्कुल। तो जैसा कि आपने सुना, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, यानी कि कल रात देर रात बीच सड़क पर pappu yadav का आना, ये सबसे बड़ा बात हो जाता है कि जिस तरीके से pappu yadav आए दिन कहते रहे हैं कि पूर्णिया में मेरी जान बसती है, मैं जनता के लिए कुछ भी कर सकता हूं, और वो चीज pappu yadav कर भी दिखाए हैं। जिस तरीके से देर रात आए सड़क पर लोग लाठियां लेकर के खड़े थे, तलवारें लेकर के खड़े थे, रात में pappu yadav की फोन की घंटी बजती है और pappu yadav उसी रात न सोचते हैं, न बूझते हैं, न किसी की सुनते हैं और सड़क पर देर रात उतर जाते हैं। लेकिन आपको एक चीज ये भी बता दें कि जिस तरीके से pappu yadav अपने पूर्णिया के लिए काफी एक्टिव नजर आ रहे हैं, लेकिन हाजीपुर का अगर बात कर लिया जाए तो आखिर chirag paswan की नींद कब खुलेगी? हाजीपुर की जनता के लिए chirag paswan कब एक्टिव होंगे, ये भी सवाल खड़ा हो जा रहा है। जिस तरीके से यही हादसा हाजीपुर में भी हो जाता है, लेकिन हाजीपुर में रातों रात पथराव चलते रह गया, लोग आपस में लड़ते रह गए, भिड़ते रह गए, लेकिन कोई भी वहां पर नहीं आया है। लेकिन वहां की जनता अभी भी chirag paswan पे भरोसा जता रही है, मांग कर रही है कि chirag paswan हाजीपुर की जनता की पुकार सुने, हाजीपुर की लड़ाई जो है वो खत्म करवाए। बाकी आप लोगों का क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि pappu yadav जो एक्टिव दिख रहे हैं, वहीं chirag paswan हाजीपुर की लगातार जिक्र कर, लेकिन हाजीपुर की सोच क्यों नहीं रहे हैं chirag paswan, क्या कहना है कमेंट में जरूर लिखिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।